ड्रामे की स्टार्टिंग में जी रैन को देखते हैं जो कि अपनी मैरिज को छोड़ के भाग रही होती है। उसकी बहन याया जाकर इस बारे में अपने मॉम डैड को कहती है कि वो भाग चुकी है। उसकी मॉम कहती है कि तुम उसे ढूंढ के लाओ। याया फिर उसे ढूँढने के लिए जाने लगती है। यहाँ पर जी रैन अपने फ्रेंड को कहती है कि तुम्हारी कार कहाँ खड़ी है। यहाँ पे वो उसकी कार को ढूँढने लगती है। एक कार में मिस्टर फूजी को दिखाया जाता है, जहाँ पर उनका असिस्टेंट कहता है, बॉस सच में क्या आप अपनी Wedding के लिए आज नहीं जाएंगे? इसमें उस लड़की की डिटेल है जिससे आपकी Wedding होने वाली है। मिस्टर फूजी उस फाइल को खोल के देखने वाले होते हैं, लेकिन तभी यहाँ पे जी रैन उनकी कार में आ बैठती है और कहती है जल्दी यहाँ से चलो। लेकिन उसका असिस्टेंट कहता है फूजी का कि मैडम ये कोई कैब नहीं है जो आप आकर इसमें बैठ गई हैं, प्लीज़ कार से बाहर निकले। जीरन कहती है सॉरी मैं गलत कार में आ बैठी हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ से जा नहीं सकती हूँ, मुझे मदद चाहिए तो आप लोग मुझे कहीं और ड्रॉप कर दे। वो यहाँ पे मिस्टर फूजी के हाथ को पकड़ लेती है। तुरंत ही उसका असिस्टेंट स्प्रे मारता है। वो यहाँ पे कहता है मेरे बॉस के हाथ को छोड़ो नहीं तो इन्हें एलर्जी हो जाएगी। जीरन यहाँ पे अजीब सा रिएक्शन करती है उसकी ये बात सुन के, लेकिन तभी मिस्टर फूजी अपने हाथ को देखते हैं, उनका हाथ बिल्कुल ठीक रहता है। ये देखकर असिस्टेंट भी शॉक होता है। फिर मिस्टर फूजी कहते हैं कि इसे आगे चल के ड्रॉप कर देंगे। कार को ड्राइव किया जाता है। यहाँ पर न्यूज़ में आ रहा होता है कि दो बड़ी फैमिलीज़ की आज Wedding होने वाली थी, लेकिन दूल्हा और दुल्हन दोनों ही भाग गए हैं, इसीलिए Wedding कैंसिल हो गई है। इस न्यूज़ को सुनने के बाद जी रैन मिस्टर फूजी की फाइल को उठाकर अपना फेस छिपाने लगती है कि कहीं उन्हें ये ना लगे कि मैं ही वो ब्राइड हूँ। लेकिन मिस्टर फूजी आगे चल के कार को रुकवाते हैं और उसे धक्का देकर कार से बाहर ही निकाल देते हैं, जिसके बाद वो फाइल उसके पास ही रह जाती है और वो गुस्से में उस फाइल को डस्टबिन में डाल देती है। फूजी का असिस्टेंट कहता है बॉस इसका मतलब ये है कि आप पूरी तरीके से ठीक हो गए हैं, उस लड़की को छूने के बाद आपको कुछ नहीं हुआ है। तो यहाँ पे मिस्टर फूजी भी खुश होते हैं और कहते हैं बाहर में मेरे लिए कुछ लड़कियों का अरेंजमेंट करवाओ। उसके बाद बाहर में दिखाया जाता है जहाँ पर उनके सामने कई सारी लड़कियाँ खड़ी रहती है। वो पहले यहाँ पे ड्रिंक करते हैं और उसके बाद एक लड़की को अपने पास आने के लिए कहते हैं, लेकिन जैसे ही वो लड़की उन्हें टच करती है तो फिर से उन्हें प्रॉब्लम हो जाती है, जिसके बाद वो गुस्से में उन लड़कियों को वहाँ से भगा देते हैं। वो यहाँ पे अपने हाथ को देखकर सोचते हैं कि उस लड़की के छूने से मुझे कुछ क्यों नहीं हुआ था। इधर दिखाया जाता है जी रैन को जो कि बार में पहुंच जाती है, जहाँ पर उसकी फ्रेंड उसका वेट कर रही होती है। यहाँ पर वो कहती है कि बहुत मुश्किल से मैं उस Wedding से निकल के आई हूँ। यहाँ पर वो अपनी फ्रेंड के साथ काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करने लगती है। उसकी फ्रेंड कहती है कि तुम्हारी फैमिली तुम्हारे साथ ये कैसे कर सकती है, तुम्हें जाकर उन्हें अच्छा सबक सिखाना चाहिए और तुम उन्हें अपनी सच्चाई बता दो ना। लेकिन जीरन कहती है अभी समय नहीं आया है। काफ़ी पीने के बाद वो अपनी फ्रेंड से कहती है मुझे ना बहुत अकेला महसूस हो रहा है, तो क्यों ना तुम मेरे लिए एक क्यूट से बॉय का अरेंजमेंट कर दो। बट उसकी फ्रेंड कहती है ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, चलो अपने रूम की की पकड़ो और जाके वहाँ पे रेस्ट करो। उसके बाद देखते हैं वो अपने रूम की तरफ जाने लगती है।
लेकिन वो फिर गलती से गलत रूम में चली जाती है, जहाँ पर दिखाया जाता है मिस्टर फूजी को जो कि शावर ले रहे होते हैं। तभी वो उन्हें देखती है तो सोचती है कि शायद इस बॉय का अरेंजमेंट मेरी फ्रेंड ने ही मेरे लिए किया है और वो तो वॉशरूम में घुस जाती है। मिस्टर फूजी तो उसे देखकर शौक होते हैं कि ये लड़की यहाँ क्या करी है। वो उनके करीब आने लगती है और कहती है कि आज हम काफ़ी इंजॉय करेंगे। यहाँ पर उसे पता ही नहीं होता है कि वो नशे में क्या कर रही है। मिस्टर फूजी भी कहते हैं कि इसके छूने से मुझे कुछ नहीं हुआ था, तो मैं इसे छूकर देखना चाहता हूँ। यहाँ पे वो दोनों ही फिर एक दूसरे के साथ रोमांटिक होने लगते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग जब जीरन की आंखें खुलती है तो वो मिस्टर फूजी को देखती है तो कहती है ओ माय गॉड, ये तो वही पर्सन है। लेकिन बाद में वो उन्हें टच करने लगती है और कहती है कि कल रात इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था और वैसे ये काफ़ी क्यूट भी है। यहाँ पर उसके हाथ बंधे हुए होते हैं। तभी यहाँ पे जीरन का फ़ोन बजने लगता है। उसकी फ्रेंड उसे कॉल करके कहती है कि तुम कहाँ हो, मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही हूँ। जीरन कहती है कि मैं अपने रूम में हूँ उस बॉय के साथ जिसे तुमने मेरे लिए अरेंज किया था। लेकिन उसकी फ्रेंड कहती है मैंने तुम्हारे लिए कोई बॉय अरेंज नहीं किया है और तुम अपने रूम में नहीं हो क्योंकि मैं तुम्हारे रूम में हूँ, पता नहीं तुम किसके रूम में घुस गई हो कल रात। ये सुनने के बाद वो परेशान हो जाती है और कहते हैं कि यहाँ से चुपचाप निकलना चाहिए इससे पहले कि ये पर्सन मुझे देख ले। लेकिन जब वो जाने लगती है तो मिस्टर फूजी उसे आवाज़ देकर कहते हैं कि क्या ये तुम्हारी रोज़ की आदत है, ऐसे रात बिताने के बाद उस पर्सन को छोड़ के भाग जाना। यहाँ पर वो कहती है सॉरी, मैं गलती से गलत रूम में आ गई हूँ, मेरा वो इंटेंशन नहीं था। मिस्टर फूजी कहते हैं इधर आओ और मेरे हाथों को खोलो। वो उनके पास जाकर उनकी तरफ देखती नहीं है और उनके हाथों को खोलने की कोशिश करती है। इस चक्कर में वो उनकी बॉडी को टच करती है। मिस्टर फूजी कहते हैं ये तुम क्या कर रही हो, इधर देख के खोलो। उसके बाद वो उनकी बात सुनते हुए उनके हाथों को खोल देती है। तुरंत ही मिस्टर ये सुन के वो तो हैरान हो जाती है, लेकिन फिर वो भी सोचने लगती है कि उस ट्रैक पे साइन कर देती है और मिस्टर फूजी से कहती है ओ हैंडसम पर्सन, कहीं तुम मेरे प्यार में मत पड़ जाना, मैं पहले ही बता रही हूँ मुझे तुमसे प्यार नहीं करना है। मिस्टर फूजी भी हाथ मिलाते हुए उससे यही कहते हैं कि हाँ तुम भी मेरे प्यार में मत पड़ जाना। ये देखकर कहता है असिस्टेंट अब चल के आप लोगों को मैरिज रजिस्टर करा लेनी चाहिए। उसके बाद वो दोनों अपनी मैरिज रजिस्टर करा के जब वहाँ से बाहर निकल रहे होते हैं तो तभी वहाँ पे आ जाती है जी रैन की मॉम और उसकी सिस्टर, जो कि उसे मारने पीटने की कोशिश करने लगती है, लेकिन मिस्टर फूजी बचा लेते हैं। ये देखकर कहती है जीरन बेशक ये फेक हस्बैंड है लेकिन काम आ रहा है। यहाँ पे उसकी मॉम कहती है कि ये तुम क्या कर रही हो, तुम्हें हमारे साथ चलना होगा और जिससे तेरी मैरिज होनी है हम वहाँ पे जाके तेरी मैरिज फिर से करवाएंगे। लेकिन वो अपना मैरिज का सर्टिफिकेट दिखाती है और कहती है अब ये नहीं हो पाएगा मॉम, क्योंकि ऑलरेडी मैं इनसे मैरिज कर चुकी हूँ। ये सुनने के बाद ये आया मिस्टर फूजी से कहती है तुम मुझे इनोसेंट बॉय लग रहे हो, मेरी सिस्टर के चक्कर में क्यों पड़ रहे हो, तुम्हें नहीं पता है कि ये कितनी बड़ी साइको है, इसने अपने खुद के ग्रैंडफादर को मारा है। लेकिन मिस्टर फूजी कह देते हैं कि तुम्हें कुछ भी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है और कहते हैं कि ये मेरी वाइफ है और वहाँ से वो जीरन को लेके चले जाते हैं, जिससे कि यहाँ पे जीरन की मॉम और सिस्टर को बहुत गुस्सा आता है। फुयान को देखते हैं जो कि ग्रैंडफादर को बताता है कि फूजी Wedding छोड़ के भाग गया है। ये सुनकर ग्रैंडफादर नाराज़ होते हैं। वो कहने लगता है कि एक तो भाई चल फिर नहीं पाते हैं, अच्छा खासा हम लोग उनकी Wedding करा रहे थे तो फिर उन्हें भागने की क्या ज़रूरत पड़ गई। तभी फूजी आ जाता है और कहने लगता है उससे कि तुम्हें मेरी Wedding की चिंता नहीं करनी चाहिए बल्कि अपनी Wedding के बारे में सोचना चाहिए। फुयान कहता है कि मैं तो आपके भले के लिए सोच रहा था भाई।
लेकिन फूजी उसे कुछ भी कहने से मना करता है। यहाँ पर ग्रैंडफादर कहते हैं कि तुम्हें उसी लड़की से मैरिज करनी होगी। फूजी यहाँ पे कहता है कि मैं Wedding नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी Wedding कर ली है। ग्रैंडफादर को तो ये सुन के बहुत गुस्सा आता है। तभी यहाँ पे फुयान कहता है, ग्रैंडफादर मेरे लिए एक ब्लाइंड डेट की पार्टी कर रहे हैं कल, अगर आप चाहो तो आप वहाँ पर आ सकते हैं। मिस्टर फूजी कह देता है, ठीक है, मैं पार्टी में ज़रूर आऊँगा। उसके बाद वहीं पे दिखाया जाता है जीरैन को, जिसे उसकी मॉम बांध के लाती है और कहती है, जाकर अपने होने वाले हस्बैंड से माफ़ी मांगो, लेकिन वो मना कर रही होती है। वहाँ पर मिस्टर फूजी अपने असिस्टेंट के साथ आ जाते हैं। वो कहते हैं कि ये शोर कैसा मच रहा है, ज़रा देखना। असिस्टेंट दूर से देखता है और कहता है, कुछ नहीं बॉस, शायद ये वो लेडी है जो अपनी बेटी की शादी आपसे करवाना चाहती है। मिस्टर फूजी उन्हें फिर इग्नोर करके वहाँ से चले जाते हैं। तभी वहाँ पे बटलर आ जाता है जो कहने लगता है, ये क्या हो रहा है? तो यहाँ पर जीरैन की मॉम कहती है, ये मिस्टर फू से मिलने आई है क्योंकि इसे उनसे माफ़ी मांगनी है। बटलर कहता है कि वो घर पे नहीं है तो तुम लोग यहाँ से चले जाओ। जीरैन से उसकी मॉम कहती है कि तुम्हें कैसे भी करके उनसे माफ़ी मांगनी होगी, लेकिन जीरैन कहते हैं कि मैं किसी से कोई माफ़ी नहीं मांगूंगी और ना ही Wedding करूंगी, और वो तो अपनी मॉम को वहाँ से छोड़ के भाग आती है। उसके बाद कार में दिखाया जाता है मिस्टर फूजी जा रहे होते हैं, तभी उनकी कार के सामने फिर से जीरैन आ जाती है। असिस्टेंट कहता है कि ये लेडी कहाँ से आ गई फिर यहाँ। एकदम से वो उनकी कार में ही आकर बैठ जाती है और कहती है, thank you so much husband, तुम मुझे फिर से मिल गए मेरी मदद करने के लिए। लेकिन मिस्टर फूजी कहते हैं कि तुम उस घर से क्यों बाहर आई हो, मैंने सुना है कि उस घर में रिच लोग रहते हैं। वो कहने लगती है, मैं ना वहाँ पे नैनी का काम करती हूँ, ये मेरा काम है, मैं बस वहाँ पे साफ़ सफाई करने आई थी। मिस्टर फूजी शौक होते हैं ये सुन के कि ये कब से मेरे घर में काम करने लगी है और मुझे इस बारे में कुछ पता भी नहीं है। जिरैन यहाँ पे उनसे कुछ पैसे मांगने लगती है, लेकिन फूजी कहता है कि मेरे पास कोई पैसे नहीं है। जिरैन कहती है कि तुम इतनी महंगी कार लेकर घूम रहे हो और कह रहे हो कि तुम्हारे पास पैसे नहीं है, वैसे तुम काम क्या करते हो? असिस्टेंट अपना मुंह खोलने वाला होता है कि ये तो बॉस है, लेकिन फूजी उसे चुप करा देता है और जिरैन से कहता है मेरा काम थोड़ा अलग है। एकदम से वो कहती है, ओह तो कहीं तुम रिच लोगों के साथ डेट पे तो नहीं जाते हो, शायद तुम उन औरतों को एंटरटेन करते हो और उनसे पैसे कमाते हो। मिस्टर फूजी भी यहाँ पे उसकी इस गलतफहमी को ख़त्म नहीं करते हैं और कहते हैं ये लो घर की की और तुम घर चली जाओ। लेकिन वो कहते हैं कि फ़िलहाल मैं घर नहीं जा सकती हूँ क्योंकि मुझे अभी एक प्लेस पे और जाना है अपना काम करने के लिए। उसके बाद देखते हैं जिस पार्टी में मिस्टर फूजी जाते हैं उसी में पहुंच जाती है जिरैन भी। वहाँ पर उसकी फ्रेंड आती है और कहती है कि तुम्हें आने में देर क्यों हो गई। वो कहती है बहुत लंबी स्टोरी है, बाद में बताऊंगी। यहाँ पर वो अपने फेस को कवर करने के लिए मास्क पहन लेती है और इसी तरीके से मिस्टर फूजी भी अपने फेस को कवर करने के लिए मास्क पहनते हैं। यहाँ पे जिरान की फ्रेंड कहती है कि फू फैमिली ने इस पार्टी को होस्ट किया है, मैं तो सोच रही हूँ कि उनके सेकंड बेटे से तुम क्यों ना शादी कर लो। लेकिन वो कहती है नहीं, मैं ऑलरेडी मैरिज कर चुकी हूँ। ये सुन के उसकी फ्रेंड उसके लिए खुश होती है, कहती है हाँ ये लोग वैसे तुम्हारे लायक भी नहीं है। तभी सबके सामने मिस्टर फूजी व्हील चेयर पर बैठ के आते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि ये अपने फेस को भी कवर रखता है, शायद ये कोई अगली पर्सन होगा।
यहाँ पर वो उनकी तरफ देखने वाली होती है, लेकिन तभी याया आकर टकरा जाती है जिरैन से। जिरैन उसे देखकर अपना फेस फिर से कवर कर लेती है। जिरैन वहाँ से चली जाती है वॉशरूम यूज करने के बहाने से, लेकिन उसका एक कार्ड वहाँ पे गिर जाता है जिसे उठा लेती है याया। वॉशरूम में जब जिरैन होती है तो उसे दूसरे वॉशरूम से आवाज़ सुनाई पड़ती है। उसमें मिस्टर फूजी होते हैं जो कि एक लड़की से अपना पीछा छुड़ा रहे होते हैं। वो लड़की नशे में उनके गले पड़ रही होती है। तभी वहाँ पे आ जाती है जिरन चेक करने के लिए कि इस पर्सन की आवाज़ जानी पहचानी क्यों लग रही है। वो यहाँ पे मिस्टर फूजी को देखती है तो शौक हो जाती है। वो उस लड़की को पहले डरा के वहाँ से भगाती है और उसके बाद कहती है, हस्बैंड तुम यहाँ पे ये क्या कर रहे हो, यहाँ पे अपना काम मत करो, बाहर डिनर तक ही सीमित रखो। फूजी यहाँ पे कहता है कि तुम गलत समझ रही हो। जिरैन कहती है मुझे सब पता है, तुम्हें कुछ बताने की जरूरत नहीं है। तभी फूजी कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। जिरैन कहती है कि मैं तो यहाँ पे साफ सफाई करने आई थी। तो फूजी फिर उसे कहता है तुम अपना काम करो, मुझे बाहर जाना चाहिए। स्टेज पर देखते हैं जहाँ पर अनाउंसमेंट की जाती है कि इस पार्टी में डिंग सेंग ग्रुप की हेड भी आई है। सभी उनसे मिलने के लिए बेताब रहते हैं। यहाँ पे याया के हाथ में जो ब्लैक कार्ड होता है उसे देख लेता है फुयान और एकदम से कहता है इसका मतलब ये है कि डिंग सेंग ग्रुप की हेड तुम हो, क्योंकि डिंग सेंग ग्रुप के हेड के पास ही ये ब्लैक कलर का कार्ड है। याया यहाँ पे इस चांस को जाने नहीं देती है और सोचती है कि मिस्टर फुयान के करीब आना है तो क्यों ना मैं उस डिंगसेन हेड की पर्सनैलिटी और उसकी नाम को अपना बना लूँ कुछ समय के लिए। और वो यहाँ पे झूठ कह देती है कि हाँ मैं ही उस ग्रुप की हेड हूँ। ये सुनकर यहाँ पे जीरैन की फ्रेंड को तो गुस्सा आता है। दो लोगों को देखते हैं जो कि मिस्टर फू को मारने के लिए ढूंढ रहे होते हैं। वो लोग वॉशरूम में जाकर मिस्टर फू को ढूंढते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर वो नहीं मिलते हैं। लेकिन जी रैन उनकी बातें सुन लेती है तो उसके बाद वो लोग जी रैन को मारने की कोशिश करते हैं, बट जी रैन उनके सामने अंधा बनने का ड्रामा करती है, जिसके बाद वो लोग कहते हैं कि शायद ये लड़की अंधी है, इसीलिए गलती से मेल वॉशरूम में आ गई है। और वो लोग उसे भी वहाँ से छोड़ के चले जाते हैं। याया को देखते हैं जो कि फुयान के साथ खूब जम के फ्लर्ट कर रही होती है। उसका इरादा होता है कि वो उससे एक बार मैरिज कर ले, चाहे बाद में उसकी सच्चाई पता ही क्यों ना चल जाए, क्या बदलेगा फिर। यहाँ पे देखते हैं पेमेंट मैं करूँगी। वहाँ पर जब एक लेडी पेमेंट कट करने के लिए आती है तो पता चलता है कि उस कार्ड में तो कोई पैसे है ही नहीं। ये सुनकर याया शौक हो जाती है और दूसरी तरफ ये सब कुछ देखकर जीरन हंसती है। उसके बाद जीरन जब होटल से बाहर निकलती है तो उसकी फ्रेंड उसे कॉल करके बताती है कि तुम्हारी सिस्टर ने अपने पैसों से वहाँ का सारा बिल भर दिया है। जीरन कहती है ये तो शुरुआत है, देखना बर्थडे पार्टी में मैं उसका कितना बुरा हाल करती हूँ। तभी यहाँ पे मिस्टर फूजी आवाज़ देकर उसे कार में बैठने के लिए कहते हैं। उसके बाद मिस्टर फूजी कह देते हैं मैंने इस घर को रेंट पे लिया है। वो कहती है अच्छा। यहाँ पर वो कहने लगती है कि हम दोनों एक साथ एक रूम में नहीं सोने वाले हैं, तुम्हें पता है ना कि कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा था। लेकिन मिस्टर फूजी तो उसे करीब करके कहते हैं कि उसमें यह भी लिखा था कि हम दोनों जो चाहे वो एक दूसरे के साथ कर भी सकते हैं, लेकिन उस चीज़ को सीरियस नहीं लेना है। यहाँ पे वो उसके साथ थोड़ा फ्लर्ट करने लगते हैं, लेकिन एकदम से उन्हें दूर कर देती है जीरन और कहती है मुझे अपने रूम में जाना है, और वो वहाँ से भागकर चली जाती है। बट असल में वो गलती से मिस्टर फूजी के रूम में ही चली जाती है।
वहाँ पे जब मिस्टर फूजी पहुँचते हैं तो वॉशरूम से एकदम से जीरन बाहर आ जाता, तभी वो यहाँ पे उसे कहता है कि वैसे ये मेरा रूम है जिसमें तुम आ गई हो, मैं तो यहाँ पे एक पार्सल लेकर आया था जो तुम्हारी फ्रेंड ने तुम्हारे लिए भेजा है। यहाँ पे कहती है जीरन इसे खोल दे, इसमें शायद मेरे कपड़े होंगे। मिस्टर फूजी जैसे ही उसे खोलते हैं तो कहते हैं क्या सच में तुम ऐसे कपड़े पहनने का शौक रखती हो? जीरन कहती है क्या बोल रहे हैं, फटाफट से मुझे मेरे कपड़े दे। यहाँ पर वो उसे कपड़े देते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट और फैंसी ड्रेस होती है। ये देखकर यहाँ पे जीरन और ज़्यादा शर्मा जाती है। मिस्टर फूजी कहते हैं मैं तो रूम से बाहर जा रहा हूँ, बाद में पहन लेना। और वो भी नर्वस होते हुए रूम से बाहर आ जाते हैं। उसके बाद जब जीरन अपनी फ्रेंड से मिलती है तो वो इस बारे में कंप्लेन करती है। उसकी फ्रेंड हंसते हुए कहती है मैंने तो तुम्हें इसलिए दिया था वो ड्रेस ताकि ये पहनकर तुम अपने हस्बैंड के सामने जा सको, क्या हुआ वैसे फर्स्ट नाइट पे? जीरन कहती है उस तरह की बातें मेरे साथ मत करो। उसी होटल में मिस्टर फूजी भी होते हैं। यहाँ पे वो जी रैन को देख लेते हैं तो उसे कॉल करके अपने पास आकर बैठने के लिए कहते हैं। तो जी रैन भी फिर उनके पास जाकर बैठ जाती है। यहाँ पर एक लड़की को देखते हैं जिन्हें मिस्टर फूजी अच्छे लगते हैं, तो वो उनके लिए एक ड्रिंक रेडी करती है जिसमें वो कुछ मिक्स कर देती है और मिस्टर फूजी को देती है अपनी तरफ से। बट मिस्टर फूजी पीने से मना कर देते हैं, लेकिन जीरन कहती है मैं पी लेती हूँ, और वो उस ड्रिंक को पी लेती है। लेकिन उसे पीने के बाद उसे काफ़ी ज़्यादा नशा हो जाता है। मिस्टर फूजी उसे कार में लेकर आते हैं। उनकी हालत को देखकर असिस्टेंट कहता है कि शायद इन्हें किसी ने गलत दवा दे दी है। उसके बाद वो कहता है जल्दी हमें घर लेकर चलो। यहाँ पर वो उसे घर लेकर आते हैं और उसके बेड पे लिटा कर कहते हैं कि अब यहीं रहना और कुछ करने की गलत कोशिश मत करना। वो उन्हें रोकने की कोशिश भी करती है, लेकिन मिस्टर फूजी नहीं रुकते हैं और वो अपने रूम में चले जाते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद देखते हैं यहाँ पर उठ जाती है जीरन और वो चुपके से जाकर मिस्टर फूजी के बेड पे उनके साथ सो जाती है। लेकिन मिस्टर फूजी कहते हैं क्या तुम अपनी वो फैंसी ड्रेस पहन के नहीं आई हो? एकदम से वो उन्हें देखती है और मिस्टर फूजी तो यहाँ पे फिर हंसने लगते हैं। मिस्टर फूजी को उनका असिस्टेंट बताता है कि डिंगसेंग ग्रुप हमारे सारे प्रोजेक्ट को हमसे छीनता जा रहा है। ये सुनने के बाद वो कहते हैं कि मुझे उनके बॉस से मिलना होगा। यहाँ पर दिखाया जाता है जी रैन को जो कि अपनी कंपनी में पहुंचती है तो यहाँ पे उनके लिए कुछ गिफ्ट आए हुए होते हैं। सभी लोग उन्हें यहाँ पे हाय हेलो कर रहे होते हैं, लेकिन तभी वहाँ पे मिस्टर फूजी अपने असिस्टेंट के साथ पहुँच जाते हैं। असिस्टेंट उन्हें आवाज़ देने लगता है कि मैडम आप यहाँ क्या कर रही है। तुरंत ही जी रैन तो अपने हाथ में बाल्टी और पोछा ले लेती है और मिस्टर फूजी से कहती है कि मैं तो यहाँ पे साफ़ सफाई का काम करती हूँ, मुझे अभी जाके टॉयलेट भी साफ़ करना है। वो वहाँ से भाग जाती है। मिस्टर फूजी को ये अजीब लगता है कि वो इस कंपनी में भी यही काम करती है क्या। उसके बाद जब वो वॉशरूम से बाहर निकल रही होती है तो वहाँ पे आ जाती है याया, जो कहने लगती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, तुम्हें नहीं पता है क्या ये मेरी कंपनी है। उससे जीरन कहती है कि कितना झूठ कहोगी, ये तुम्हारी कंपनी नहीं है बल्कि मेरी कंपनी है, मैं इस कंपनी की बॉस हूँ। लेकिन यहाँ पे याया और उसकी फ्रेंड उसकी बात को नहीं मानते हैं। यहाँ पर वो उसकी नहीं सुनती है, उसे हटने के लिए कहती है रास्ते से। लेकिन याया कहती है कि मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगी क्योंकि तुम मेरी हमेशा इंसल्ट करने पे लगी रहती हो। और यहाँ पे वो उसे एक बार हिट कर देती है जिससे कि वो तुरंत वहीं पे बेहोश हो जाती है। उसके फ्रेंड तो डर जाते हैं कि शायद ये मर गई है। तो यहाँ पे याया उन्हें कुछ पैसों का लालच देती है और कहती है इसकी बॉडी को मेरी कार में रखवा दो। यहाँ पे वो लोग ऐसे ही करते हैं, लेकिन मिस्टर फूजी ये सब कुछ देख लेते हैं तो वो यहाँ पे याया की कार को फॉलो करने लगते हैं। याया एक पार्किंग एरिया में जाकर उसे वहीं पे डाल देती है और कहती है कि तुम्हें देखकर सब सोचेंगे कि तुम्हारे यहाँ पे कोई एक्सीडेंट हो गया है और मुझे कोई ब्लेम नहीं करेगा। जैसे ही वो वहाँ से ऐसा करके निकलती है तो मिस्टर फूजी पहुँच जाते हैं और वो उसे देखते हैं तो हैरान रह जाते हैं। उसके बाद वो उसे घर ले आते हैं और अपने असिस्टेंट से कहते हैं, पता लगाओ कि मेरी वाइफ के साथ ये सब कुछ किसने किया है। तभी यहाँ पे उसे होश आ जाता है तो वो मिस्टर फूजी को गले लगकर रोने लगती है और कहती है कि मुझे बहुत हर्ट हो रहा है। वो कहते हैं, तुम रेस्ट करो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। बाहर आने के बाद वो असिस्टेंट से पूछते हैं तो असिस्टेंट तो यहाँ पे असिस्टेंट कहता है कि असल में इस काम को करने के पीछे उस लड़की का हाथ है जो कि डिंग सेंग ग्रुप की हेड है और साथ में वो आपकी होने वाली फियोन्सी की सिस्टर भी है। ये सुन के मिस्टर फूजी को बहुत गुस्सा आता है। असिस्टेंट कहता है कि शायद उन्हें पता चल गया होगा कि आपने किसी और से मैरिज कर ली है, शायद आपकी फियोन्से ही आपकी वाइफ को मारना चाहती है। असिस्टेंट कहता है, वैसे उन्होंने अपनी पार्टी का इनविटेशन आपके लिए भेजा है। उस इनविटेशन को देखने के बाद मिस्टर फूजी कहते हैं, मैं उसे उसके बर्थडे पर ही सबक सिखाऊंगा कि वो मेरी वाइफ के साथ ऐसा कैसे कर सकती है। जीरन की फ्रेंड भी उसे कॉल करके बता देती है कि उसकी सिस्टर ने बर्थडे की काफ़ी अच्छी तैयारियाँ की है। जीरन कहती है कि बर्थडे में काफ़ी मज़ा आएगा। तभी रूम में मिस्टर फूजी आ जाते हैं तो जीरन फिर से सोने का ड्रामा करती है। वो यहाँ पे अपने कपड़े चेंज करने लगते हैं। जीरन कहती है, आज मुझे फिर से इसकी बॉडी को देखने का मौका मिलेगा। लेकिन तभी मिस्टर फूजी उसकी तरफ देख लेते हैं और कहते हैं, क्या तुम ठीक हो? यहाँ पे वो कहते हैं, हाँ हाँ मैं ठीक हूँ। मिस्टर फूजी कहते हैं कि मुझे कल एक पार्टी में जाना है, इसलिए तुम्हें खुद अपना ध्यान रखना होगा। लेकिन जीरन कहती है कि कल मुझे भी काम है, तो क्या तुम वहाँ पर मुझे ड्रॉप कर दोगे? मिस्टर फूजी हाँ कह देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं मिस्टर फूजी जीरन को कार में आने के लिए कहते हैं। वो वहाँ पे आके बैठती है तो वो उससे कहते हैं, क्या तुम ऐसी ड्रेस पहन के वहाँ पे अपना काम करने जाओगी? ये तो काफ़ी महंगी लग रही है और ये तुम्हारा सेट भी काफ़ी महंगा लग रहा है। पर वो कह देती है, नहीं नहीं ये काफ़ी सस्ते हैं, ये सारे फेक मॉडल्स हैं। यहाँ पे वो उन्हें सच पता नहीं लगने देती है। उसके बाद पार्टी में देखते हैं जहाँ पे याया अपने फ्रेंड के सामने डिंग सेंग ग्रुप की हेड होने का ज़्यादा ही शो ऑफ कर रही होती है, लेकिन वहाँ पे जीरन पहुँच जाती है, जिसे देखकर वो एकदम से डर जाती है और कहती है, तुम मरी नहीं हो, तुम जिंदा हो। जीरन कहती है कि मैं ऐसे ही नहीं मरने वाली हूँ, आज मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगी और तुम कब तक मेरी पहचान चुराओगी। कहने लगती है वो, क्या बोल रही हो तुम, मैंने तुम्हारी पहचान कब चुराई है? जीरन उसे बता देती है कि डिंग सेंग ग्रुप की हेड तो वो है, लेकिन याया उसकी बात को नहीं मानती है। याया अपने फ्रेंड से कहती है कि इसे पकड़ लो, मैं इसे सबक सिखाती हूँ, ये मेरी पहचान चुराने की कोशिश कर रही है। यहाँ पर वो दोनों लड़कियाँ उसे पकड़ लेती है, लेकिन जीरन कहती है कि ये झूठ कह रही है, डिंग सेंग ग्रुप की हेड मैं हूँ। तभी उन लड़कियों का ध्यान उसके गले के नेकलेस पर जाता है और वो कहती है, ये नेकलेस तो वही है जो हमारे डैड ने डिंग सेंग ग्रुप की हेड को गिफ्ट किया था। इसका मतलब ये है कि रियल डिंग सेंग ग्रुप की हेड ये है, ना कि तुम हो याया। वो दोनों यहाँ पे याया से सवाल करने लगती है इस बारे में कि कहीं तुम हमसे झूठ तो नहीं कह रही हो। लेकिन याया यहाँ पे जीरन से उस नेकलेस को छीन के तोड़ देती है और कहती है ये झूठ बोल रही है, मैं ही डिंग सेंग ग्रुप की हेड हूँ। लेकिन तभी वहाँ पे एक वॉचमैन आता है जो कि कहता है जीरन से, मैडम सारे गेस्ट आने के लिए रेडी है, तो क्या आप पार्टी को शुरू किया जाए? यहाँ पर उनके सामने सच आ जाता है कि डिंग सेंग ग्रुप की हेड जीरन है, ना कि याया। उधर बाहर दिखाया जाता है जहाँ पर फूजी के पास आकर उसका ब्रदर कहता है कि डिंग संग ग्रुप की हेड का और मेरा अफेयर चल रहा है और जल्दी हम दोनों मैरिज करने वाले हैं। देखिए उन्होंने मुझे कितनी महंगी वॉच दी है। लेकिन यहाँ पे फूजी और उसका असिस्टेंट कह देता है कि ये वॉच फेक है। ये सुन के यहाँ पे उसके होश उठ जाते हैं कि इतनी रिच लड़की मुझे फेक वॉच क्यों देने लगी। उसके बाद वो सभी पार्टी में जाते हैं जहाँ पर जी रैन का और याया का झगड़ा चल रहा होता है। तभी वहाँ पे कुछ लोग आकर कहते हैं याया से कि तुम हमारी मैडम के साथ ऐसा कैसे बिहेव कर रही हो। यहाँ पे वो लड़की अपने डैड से कहती है, डैड आपकी बॉस कौन है और आपने ये नेकलेस किसे गिफ्ट किया था। वो लोग यहाँ पे जी रैन को चूज़ करते हैं और कहते हैं कि ये हमारी बॉस है। वो पूछते हैं कि इस नेकलेस को किसने तोड़ा है, तो यहाँ पे वो बता देती है जीरन की इसे याया ने तोड़ा है। जिसके बाद सभी लोग याया को काफ़ी बुरी तरीके से ट्रीट करने लगते हैं और कहते हैं कि तुम हमारी बॉस होने का दिखावा कैसे कर सकती हो। सभी लोग उसे काफ़ी ज़्यादा बुरी तरीके से ट्रीट करते हैं और वहाँ पे फिर गुयान भी आ जाता है जो कि उस पर गुस्से में हाथ उठाता है और कहता है तुमने मेरा पागल बनाया, सच में तुम धोखेबाज हो। यहाँ पे उन लोगों का झगड़ा चलने लगता है। जीरैन यहाँ पे याया को कहती है कि तुम ऐसे नहीं मानोगी, तुम मुझसे मेरी पहचान छीनने की कोशिश कर रही थी। वो यहाँ पे उसे काफ़ी बुरी तरीके से ट्रीट करती है, लेकिन वो कहने लगती है कि मैं तो तुम्हारी बहन लगती हूँ ना, तो प्लीज़ मुझे छोड़ दो। जीरन कहते हैं कि मेरा तुमसे कोई रिश्ता नहीं है। यहाँ पर जो होता है गुयान वो तुरंत ही जीरन की चापलूसी करने लग जाता है और कहता है मैं आपको पहचान नहीं पाया, मुझे माफ़ कर दे, असल में इस लड़की ने ही मुझे और आपको धोखा दिया है। याया यहाँ पे अटैक करने की कोशिश करती है गुस्से में जीरैन पर, लेकिन फूजी आकर उसे बचा लेता है, बट उसे कंधे में चोट भी लग जाती है। एकदम से गुयान कहता है कि ब्रदर फू आप बीच में क्यों आ रहे हैं, मैं इनकी मदद करने वाला था ना। यहाँ पर वो कहता है फूजी कि तुम्हारे बस का कुछ नहीं है तो तुम चुप ही रहो। यहाँ पर गुयान गुस्से में मारने की कोशिश करता है अपने भाई को, लेकिन वो अपनी व्हीलचेयर को साइड में कर लेता है जिससे वो खुद ही गिर जाता है। यहाँ पर जो होती है जीरन वो यहाँ पे गुयान के हाथ को ही मोड़ देती है ये कहकर कि तुम भी कम नहीं हो। वो यहाँ पे उन्हें पार्टी से भगा देती है। फूजी को पता चल जाता है कि उसकी वाइफ ही डिंग संग ग्रुप की हेड है। वहाँ से जाने लगती है जी रन, तो वो उसे रोकता है ये कहकर कि आपकी वजह से मुझे चोट लगी है तो आपको मेरा ध्यान तो रखना चाहिए। जिसके बाद कार में दिखाया जाता है जहाँ पे वो कहता है कि आप मेरी चोट पे दवा लगा दे। जानबूझ के वो अपनी वाइफ को यहाँ पे तंग करने की सोचता है। यहाँ पर वो अपने कपड़े खोल के बैठ जाता है, जिससे कि जीरन कहती है ये तुम क्या कर रहे हो, मैं तुम्हें बता दूँ कि मैं ऑलरेडी मैरिड हूँ और मैं तुम्हारी और अपनी इंगेजमेंट को पहले ही तोड़ चुकी हूँ। यहाँ पे फूजी कहता है कि बस मैं आपसे मदद करने के लिए कह रहा हूँ। वो यहाँ पे फिर उसे फर्स्ट एड देने लगती है और उसके बाद कहती है कि मैं आपको सॉरी कहना चाहूँगी, लेकिन मैं आपसे मैरिज नहीं कर सकती हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने किसी और से मैरिज कर ली है। यहाँ पर कह देता है उससे फूजी भी कि हाँ मुझे भी आपसे मैरिज नहीं करनी है मैडम, मैं भी मैरिज कर चुका हूँ। तो कहती है उससे जीरन ये तो अच्छी बात है, फिर आप दोबारा से मेरे रास्ते में आने की कोशिश मत करना। वो वहाँ से चली जाती है। तभी असिस्टेंट कार में आके बैठता है और कहता है बॉस ये क्या, आपकी वाइफ ही इतनी बड़ी हेड निकली डिंगसेंग ग्रुप की। यहाँ पर कहता है फूजी अभी हमें ये बात उसे नहीं बतानी है कि हम उसकी सच्चाई जानते हैं। उसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग दिखाया जाता है फूजी को, जो कि अपनी वाइफ के लिए कॉफ़ी लेकर जाता है और उसे मॉर्निंग में उठने के लिए कहता है, ये बोलकर कि तुम अपने काम के लिए लेट हो जाओगी। लेकिन नींद में जीरन कह देती है मैं अपनी कंपनी की बॉस हूँ तो मुझे कौन डांट सकता है। फूजी कहता है क्या कहा तुमने। एकदम से वो उठ जाती है और कहती है कुछ नहीं, नींद में तो मैं कुछ भी बोल देती हूँ।
जीरन फिर यहाँ पे बाइक लेकर अपने काम के लिए जाने लगती है और मिस्टर फूजी को बाय कहती है। यहाँ पर जीरन का रास्ते में एक्सीडेंट हो जाता है, वो भी उसकी सिस्टर याया की कार से। तो याया यहाँ पर उसे बहुत ज़्यादा बुरी तरीके से ट्रीट करने लगती है और अपने रिच बॉयफ्रेंड को उसके सामने शो ऑफ करती है। लेकिन तभी मिस्टर फूजी कॉल कर लेते हैं जीरन के पास, तो उन्हें पता चलता है कि उसका एक्सीडेंट हो गया है। तो वो वहाँ पर आकर उसकी मदद करते हैं, जिससे कि याया का बॉयफ्रेंड ही डर जाता है और वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मारता है याया को और फिर वहाँ से भाग जाता है। जीरन को देखते हैं जो कि फूजी से कहने लगती है कि तुम इतनी सारी कार्स लेकर कहाँ जा रहे थे। फूजी कहते हैं कुछ नहीं, बस मैं अपनी मैडम के काम की वजह से जा रहा था। जीरन कहती है कि आज से तुम अपना वो काम छोड़ दो, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम किसी भी रिच लेडी को पैसों के लिए डेट करो। वो यहाँ पे उसे काफ़ी सारे पैसे देने लगती है। यहाँ पर कहता है असिस्टेंट कि बॉस का वो काम नहीं है मैडम जो आप समझ रही है, लेकिन उसे कुछ बोलने नहीं देता है फूजी और कहता है ठीक है, आज से मैं अपना ये काम छोड़ दूंगा। ऑफिस में दिखाया जाता है जी रैन को, जिससे मिलने के लिए गुयान आता है और उसे कॉफ़ी देता है जिसमें उसने पहले ही कुछ मिक्स किया होता है। वो यहाँ पे उससे फ्रेंडशिप करने का बहाना करता है और उसे कॉफ़ी पीने के लिए कहता है, लेकिन कॉफ़ी को हाथ में लेने के बाद मना कर देती है जी रैन और कहती है क्या तुमने मुझे पागल समझा है? मुझे पता है तुम्हारे कैरेक्टर के बारे में, पक्का तुम मेरे साथ कुछ बुरा करने की सोच रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें पहले ही यहाँ से जाने के लिए बोल देती हूँ। लेकिन यहाँ पे अपनी औकात दिखाने लगता है गुयान, कहता है कि मैं ऐसे नहीं जाऊँगा, तुम्हें तो मेरी ही वाइफ बनना होगा क्योंकि मैं तुम्हारी कंपनी को चाहता हूँ। यहाँ पर वो उसके साथ मिसबिहेव करने लगता है, लेकिन यहाँ पे वो उसे काफ़ी ज़्यादा मारती है। तभी वहाँ पे मिस्टर फूजी आ जाते हैं और ये देखकर कहते हैं वैसे मेरी वाइफ काफ़ी कूल है, खुद ही ये सारी प्रॉब्लम्स हैंडल कर लेती है। यहाँ पर जो होती है जीरन तुरंत ही कहती है मुझे तो वॉशरूम साफ करना था, मैं अभी आती हूँ। वो वहाँ से भागने लगती है, लेकिन मिस्टर फूजी एकदम से उसे पकड़ लेते हैं और किस करते हैं और उसके बाद कहते हैं कब तक तुम अपने बारे में मुझसे झूठ कहोगी, अब मुझे तुम्हारी सच्चाई पता है। वो यहाँ पे उसे अपने पास लेकर बैठ जाते हैं। वो उससे पूछते हैं कि तुमने मुझसे इतना बड़ा सच क्यों छुपाया। वो कहने लगती है क्योंकि मैं तुम्हें नहीं बता पाई। यहाँ पर वो कहता है अच्छा तो तुम्हें डर था कि मैं तुम्हारे सारे पैसे यूज़ कर लूँगा, इसीलिए तुमने सच छुपाया। वो यहाँ पे उसके सारे कार्ड वगैरह उसे रिटर्न करने लगते हैं और कहते हैं कि तुम अपने क्या, ये लो मेरे पैसे भी खर्च करो, लेकिन कभी मुझसे दूर मत जाओ। ऐसा कहकर वो उसके साथ फ्लर्ट करने लगते हैं। उसके बाद दिखाया जाता है मिस्टर फूजी को मिलने के लिए याया बुलाती है। वो उनसे कहती है कि आपको मैं बता दूं कि जो मेरी सिस्टर आपसे मैरिज कर रही थी वो उस दिन भाग गई थी क्योंकि उसने किसी और से मैरिज कर ली है। आपको उसके हस्बैंड को रास्ते से हटाना है, उसके बाद हम दोनों का ही फ़ायदा हो सकता है। यहाँ पर वो उसका फ़ोटो ही उसे दे रही होती है। मिस्टर फुयान उसकी सारी बातें सुनने के बाद अपने फेस के मास्क को हटाते हैं और कहते हैं कि तुम मुझे मारने के लिए मुझे ही मेरी सुपारी दे रही हो। याया तो यहाँ पे उन्हें देखकर हैरान हो जाती है और कहती है कि ये क्या, आप ही मेरी सिस्टर के हस्बैंड है और आप ही मिस्टर फू है। यहाँ पर फूजी कहता है ऑफ कोर्स, और हाँ आगे से मेरी वाइफ को देखने की कोशिश भी मत करना वरना तुम्हारे साथ बहुत बुरा हाल होगा। लेकिन वो यहाँ पे उनकी सुनती नहीं है। तभी वो अपने गार्ड्स को बुला लेते हैं और कहते हैं कि इसे थोड़ा सा लेसन सिखा दो कि बड़ों से कैसे बिहेव किया जाता है। यहाँ पर कुछ लोग उसकी बुरी हालत कर देते हैं, जिसके बाद वो घर जाती है तो अपने पेरेंट्स के सामने रोती है और कहती है मैं उसे नहीं छोड़ूंगी, सब कुछ जीरन के कारण हो रहा है, जीरन को हर चीज़ क्यों मिल रही है। उसकी मॉम उससे कहती है कि कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ ठीक करा दूंगी।
उसके बाद याया को दिखाया जाता है जहाँ पे वो कुछ लोगों के साथ ड्रिंक कर रही होती है और उन्हें कहती है, आज मेरी सिस्टर आप लोगों का काफ़ी अच्छे से एंटरटेनमेंट करेगी। तभी वहाँ पे जीरन आ जाती है और कहती है, तुम्हें ग्रैंडफादर के बारे में क्या बताना है मुझे बताओ। वो कहती है कि इतनी जल्दी क्या है, मैंने तो तुम्हें यहाँ पे धोखे से बुलाया है, तुम पहले इन लोगों के साथ इंजॉय कर लो। यहाँ पर वो बाहर चली जाती है और उन लोगों के बीच में जीरन को अकेला छोड़ देती है। वो लोग उसकी तरफ गंदी नज़र करने लगते हैं और कहते हैं कि मिल के मज़े करेंगे आज तो इस लड़की के साथ। लेकिन जीरन कहती है कि ऐसा सोचना भी मत, क्योंकि तुम लोगों का थोड़ी देर में खुद बुरा हाल होने वाला है। बाहर खड़े होकर सोच रही होती है याया कि अब मैं उसे रास्ते से पूरी तरीके से हटा देती हूँ। वो यहाँ पे और भी गुंडों को कॉल करके बुलाने लगती है। दिखाया जाता है रूम के अंदर जहाँ पे जीरैन ने उनका मार मार के बुरा हाल किया होता है। याया जब वहाँ पे और गुंडों के साथ पहुँचती है और ये देखती है तो शौक हो जाती है। जीरन कहती है कि शायद मुझे तुम्हारा हाल भी यही करना होगा, लेकिन याया अपने बाकी गुंडों को कहती है कि इसे पकड़ के यहाँ से कहीं दूर ले जाओ। लेकिन वो लोग तो उसे देखते ही पीछे हट जाते हैं और कहते हैं तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, हम अपनी मैडम को क्यों हाथ लगाने लगे। यहाँ पर वो लोग खुद याया को ही पकड़ के बाहर ले आते हैं। जीरन तो वहाँ से चली जाती है, लेकिन तभी वहाँ पे मिस्टर फूजी आ जाते हैं। वो जो गार्ड्स थे वो असल में फूजी के थे। यहाँ पर वो सभी कहते हैं कि मैडम के साथ क्या करना है बॉस आप बताइए। यहाँ पर उसके पेरेंट्स भी आ जाते हैं। याया यहाँ पे कहने लगती है फूजी से, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, आगे से मैं कुछ नहीं करूँगी। बट फूजी कहता है कि तुम्हें मैंने पहले भी वार्न किया था, लेकिन शायद तुम एक बार से समझने वाली नहीं हो। तभी याया के पेरेंट्स आ जाते हैं और वो फूजी से कहते हैं कि मेरी बेटी को छोड़ दो। फूजी कहता है एक ही शर्त पे छोड़ूंगा, इसे अपने फेस को ख़राब करना होगा। यहाँ पर याया अपने फेस पे खुद कट मार लेती है। उसके बाद वो गुस्से में पागल होने लगती है। इधर दिखाया जाता है घर पे जहाँ पे फूजी और जीरन एक साथ होते हैं। तभी फूजी के पास एक कॉल आ जाता है और यहाँ पे गेट पे भी कोई आ जाता है तो जीरन जाके गेट खोलती है तो वहाँ पे होता है गुयान। गुयान यहाँ पे कुछ गुंडों को लेके आता है ताकि अपने भाई को जान से मार सके, लेकिन जब वो वहाँ पे जीरन को देखता है तो शौक हो जाता है कि क्या जीरन ने ही मेरे ब्रदर से मैरिज की है। वो कहता है कुछ नहीं, मैं तो बस आपसे माफ़ी मांगने आया था, और उसके बाद वहाँ से जाने लगता है। लेकिन उसका एक गार्ड देख लेता है कि मिस्टर फूजी तो अपने पैरों पे खड़े हो सकते हैं। वो इस बारे में उसे बताता है, जिसके बाद तो गुयान को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। गुयान के कुछ लोग जाकर जीरन के ऑफिस में काफ़ी मारपीट करते हैं। जीरन के पास कॉल आता है तो वो गुस्से में अपने ऑफिस जाकर देखती है और कहती है कि मैं उस गुयान को नहीं छोड़ूंगी। मिस्टर फूजी को भी इस बारे में पता चल जाता है तो वो अपने घर जाते हैं बात करने के लिए, लेकिन गुयान तो उसे मारने की कोशिश करने लगता है। यहाँ पे ग्रैंडफादर तभी उसके पास एक लॉकेट को देख लेते हैं और गुयान को रुकने के लिए कहते हैं। उसके बाद वो कहते हैं फूजी से कि तुम्हारे पास ये लॉकेट कहाँ से आया, ये तो तुम्हारा नहीं है। वो यहाँ पे डर जाते हैं कि ये तो उस पर्सन का लॉकेट है जिसे मैंने कुछ समय पहले मारा था। कहने लगता है फूजी, मैं जानता हूँ ग्रैंडफादर कि आपने कौन सा क्राइम किया है और इसीलिए कह रहा हूँ कि आगे और ज़्यादा गलतियाँ मत कीजिए। बट ग्रैंडफादर कहते हैं कि मैंने कोई क्राइम नहीं किया है, तुम तो मेरे पोते होने के लायक ही नहीं हो, सिर्फ गुयान ही मेरा पोता है।
गुयान भी यहाँ पे कहने लगता है कि ग्रैंडफादर ये चल सकता है, ये सिर्फ बीमार होने का नाटक कर रहा है। वो उस पर अटैक करने की कोशिश करता है तो वहाँ पे फूजी के गार्ड आ जाते हैं, जो कि गुयान की ही अच्छी खासी क्लास लगाते हैं। उसके बाद गुयान उन्हें लास्ट वार्निंग देकर वहाँ से चला जाता है, लेकिन यहाँ पे उसके भाई पे तो कोई असर ही नहीं पड़ता है। इधर दिखाया जाता है जीरैन को, जिसे पता चलता है कि गू फैमिली ने ही उसके ग्रैंडफादर की जान ली है। जीरन यहाँ पे गुस्से में कहती है कि मैं उन्हें नहीं छोड़ूंगी जिन्होंने मेरे ग्रैंडफादर को मारा है। वो मिस्टर फूजी के घर जाके छिप जाती है। मिस्टर फूजी जब अपने रूम में आते हैं तो वो लॉकेट के बारे में ही अपने लोगों से बात कर रहे होते हैं। ये सुन के जीरन को श्योर हो जाता है कि इसी पर्सन ने मेरे ग्रैंडफादर की जान ली है, क्योंकि उनका लॉकेट इसके पास है। कुछ समय बाद वो आकर उस पर अटैक करती है, लेकिन मिस्टर फूजी उसे पकड़ लेते हैं। वो कहने लगते हैं कि ये तुम क्या करी हो। जीरन यहाँ पे कहती है कि मैं तुम्हें मार डालूंगी क्योंकि तुमने मेरे ग्रैंडफादर को मारा है। यहाँ पे फूजी कहता है कि मैंने उन्हें नहीं मारा है, लेकिन वो उनकी बात पे यकीन नहीं करती है। फूजी कहता है कि मैं तुम्हें तुम्हारे ग्रैंडफादर का लॉकेट दे दूंगा, लेकिन पहले मेरी शांति से बात सुन लो। लेकिन वो तो उस पर अटैक करने पे ही लगी रहती है। तुरंत ही फूजी उसे पकड़ के किस कर लेता है, जिससे कि वो एकदम से शांत हो जाती है, लेकिन फिर बाद में उसे मारने लगती है और कहती है तुम बहुत घटिया पर्सन हो, मैंने तुमसे कहा है ना कि मैं मैरिड हूँ, फिर भी तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो। वो कहता है कि मेरा ये कुछ करने का कोई गलत इरादा नहीं है बेबी, मैं तो तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ। लेकिन वो उसकी फिलहाल बात नहीं सुनती है और गुस्से में वहाँ से आ जाती है। उसके बाद पार्किंग में उसके पास उसकी बहन याया आ जाती है, जो कि उससे मदद मांगने लगती है। कहती है कि मैं तुम्हें सच बता दूंगी, प्लीज़ तुम मेरे साथ चलो। यहाँ पर वो उसकी कार में बैठ के जाने लगती है। ये सब कुछ फूजी का गार्ड देख लेता है, लेकिन कार में अंदर आने के बाद तो याया उस पर अटैक कर देती है और उससे वो लॉकेट छीन लेती है, ये कहकर कि यही लॉकेट पूरी फैमिली का हेड मुझे बनाएगा। यहाँ पे याया उसे मारने के लिए पूरी कार में ही आग लगाने लगती है, लेकिन समय से मिस्टर फूजी आकर उसे रोक देते हैं और वो अपनी घायल वाइफ को लेकर हॉस्पिटल में एडमिट कराते हैं। कुछ समय बाद उसे होश आता है तो वो कहती है, मिस्टर फू आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मैं आपसे कोई कनेक्शन नहीं चाहती हूँ। फू यहाँ पे अभी भी उसे अपने बारे में कुछ नहीं बताता है और ना ही अपना मार्क्स हटाता है। और वो कहने लगता है बस मैंने तो आपकी मदद की है और मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके ग्रैंडफादर को नहीं मारा है और जिन्होंने मारा है उसे पकड़वाने में मैं आपकी मदद करूँगा। ये सुनने के बाद जीरन कहने लगती है फिलहाल मुझे अपने हस्बैंड को कॉल करना है। वो कॉल करती है तो मिस्टर फूजी का फ़ोन बजने लगता है। एकदम से वो कहते हैं कोई नहीं, ये तो मेरी वाइफ कॉल कर रही है, मैं जरा बाहर जाके उससे बात करके आता हूँ। वो रूम से बाहर आ जाते हैं कि बॉस हमें वो लड़की मिल गई है जो कि शायद आपकी सिस्टर हो सकती है, क्योंकि उसके पास सेम वही लॉकेट है। ये सुनने के बाद वो पर्सन कहता है कि जल्दी से चलो क्योंकि मुझे अपनी सिस्टर से मिलना है। याया को देखते हैं जिसने एक पार्टी रखी होती है और वो यहाँ पे अपने आप को अपनी फैमिली का हेड घोषित करने वाली होती है, लेकिन तभी वहाँ पे आ जाते हैं फूजी के ग्रैंडफादर और फुयान, जो कि उससे कहने लगते हैं कि तुम ऐसा नहीं कर सकती हो, फिलहाल जो लॉकेट तुम्हारे पास है वो तुम्हारा नहीं है, हमें दे दो। लेकिन वो उस लॉकेट को देने को तैयार नहीं होती है। पीछे से वहाँ पे आ जाती है जीरन और कहती है ये लॉकेट तुम्हारा नहीं है, ग्रैंडफादर मुझे दे के गए थे, मुझे इस लॉकेट को दो।
उस लॉकेट के पीछे सभी लोग झगड़ा करने लगते हैं। तभी वहाँ पे मिस्टर फूजी आ जाते हैं मास्क लगाकर और वो कहने लगते हैं कि मैं सबको सच बताता हूँ कि ये लॉकेट मेरे ग्रैंड पेरेंट्स के पास कैसे आया है। वो यहाँ पे कहता है कि उन्होंने ही जी रैन के ग्रैंडफादर को मारा है। ये सुनने के बाद सभी लोग शॉक होते हैं। गुयान यहाँ पे कहने लगता है, भाई आप ये कैसी बातें कर रहे हैं, अपनी फैमिली को क्यों फंसा रहे हैं? लेकिन यहाँ पे वो अपने फेस के मास्क को हटाता है और कहता है कि मैं सिर्फ सबको सच बता रहा हूँ। जी रैन उसे देखकर हैरान होती है और कहती है, क्या फूजी और मिस्टर फू एक ही पर्सन है? वो यहाँ पे उसके पास आकर कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ कभी भी कुछ गलत नहीं होने दूंगा। वो अपनी फैमिली को कहते हैं कि मैं पुलिस को एविडेंस दे चुका हूँ। पुलिस वाले वहाँ आ जाते हैं और उसके ग्रैंडफादर और ब्रदर को वहाँ से उठा के ले जाते हैं। जिसके बाद जी रैन जाती है याया के पास और उससे अपना लॉकेट छीन लेती है। तभी उसकी मॉम कहती है, ये तुम क्या कर रही हो, ये मत भूलो कि ये तुम्हारी सिस्टर है। यहाँ पर कहती है जी रैन कि ये मेरी सिस्टर नहीं है। उसकी मॉम भी फिर सच कह देती है कि तुम्हें कैसे पता चला कि तुम मेरी बेटी नहीं हो, तुम्हें तो असल में इस फैमिली के ग्रैंडफादर ने बचाया था और वो तो सिर्फ तुम्हें एक जिम्मेदारी के तौर पे आज तक देखते आ रहे थे। यहाँ पर ये सुनने के बाद वो शौक होती है कि क्या उसकी कोई फैमिली ही नहीं है। वो कार में होती है और मिस्टर फूजी से इस बारे में कहती है। तो मिस्टर फूजी कहते हैं, चिंता मत करो, मैं तुम्हारी फैमिली को ढूंढ निकालूंगा। उसके बाद देखते हैं फूजी और जी रैन ने अपने घर पे बुलाया होता है याया को। वो लोग उससे लॉकेट के आधे हिस्से के बारे में पूछ रहे होते हैं, लेकिन वो उन्हें कुछ भी बताने से मना करती है। वहीं पे तभी आ जाता है गूमिंग, जो कहता है कि मेरी सिस्टर को कौन तंग कर रहा है। वो यहाँ पे अपनी सिस्टर समझता है याया को और याया भी यही होने का दिखावा करती है। लेकिन यहाँ पे मिस्टर फूजी कहते हैं कि ऐसा नहीं है, आपकी सिस्टर ये नहीं बल्कि जीरैन है, क्योंकि ये लॉकेट इसका है। लेकिन याया कहती है नहीं, ये झूठ कह रही है, ये लॉकेट मेरा है और मैं दिखाती हूँ कि मेरे पास ये लॉकेट है भी। वो उस लॉकेट के टूटे हुए हिस्से को उन्हें दिखाने लगती है, जिससे कि मिस्टर गुमिंग कंफ्यूज होने लगते हैं। उनसे कहती भी है जीरन कि ये झूठ कह रही है, शायद मैं आपकी सिस्टर हूँ क्योंकि ये लॉकेट ग्रैंडफादर ने मुझे दिया था। लेकिन यहाँ पे तभी आ जाती है याया की मॉम और कहती है मेरे पास डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट है जिससे ये साबित हो जाएगा कि आपकी सिस्टर कौन है। वो यहाँ पे फेक रिपोर्ट बनवा के लाती है, जिससे पता चलता है वो मिंगो की उसकी सिस्टर याया है। तो वो यहाँ पे याया को पैम्पर करने लगता है। ये देखकर जीरन और फूजी कहते हैं कि तुम गलत कर रहे हो, लेकिन वो उन्हें डांटता है और कहता है कि आज से मेरी सिस्टर को तंग करने की कोशिश मत करना। गुमिंग अपने साथ वहाँ से याया को लेकर जाने लगता है। तो याया कहती है, ब्रदर, उस फैमिली में रहकर मैंने बहुत कुछ सफ़र किया है और आज तक मैं कभी खुश नहीं रही हूँ। यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। तो वो उससे काफ़ी सारे पैसों की और घर वगैरह की डिमांड करने लगती है। तो गुमिंग उसे हर चीज़ देने को तैयार हो जाता है। उसके बाद वो एक होटल में रहती है जहाँ पर मिस्टर फूजी कुछ मीटिंग वगैरह अटेंड कर रहे होते हैं। तभी वो कहती है कि फूजी मैं तुम्हें अपना बना लूँगी और उसके बाद देखती हूँ कि जीरन के पास क्या रह जाता है, मैं उसे कभी खुश नहीं देख सकती हूँ। वो यहाँ पे एक ड्रिंक में कुछ मिक्स करती है और वेटर को कहती है इसे जाकर वहाँ पे रख दो। वेटर ऐसा ही करता है और मिस्टर फूजी बिना ध्यान दिए उसे पी भी लेते हैं, जिनके बाद उनकी तबीयत ख़राब होने लगती है। तो वो अपने असिस्टेंट से कहते हैं कि मुझे एक रूम में रेस्ट करने के लिए छोड़ दो। असिस्टेंट कहता है कि मैं आपकी वाइफ को बता देता हूँ, लेकिन वो कहता है नहीं, वो परेशान हो जाएगी। जब वो उस रूम में जाता है तो वहाँ पे आ जाती है उनके पास याया। याया को देखकर उन्हें लगता है कि शायद उनकी वाइफ आ गई है, तो वो उसके करीब जाने लगते हैं और याया भी यहाँ पे उसकी इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाती है और एक सेल्फी क्लिक करके भेज देती है जीरान के पास। लेकिन वहाँ पे तभी जीरान आ जाती है और गुस्से में कहती है ये क्या हो रहा है। मिस्टर फूजी होश में आते हैं और कहते हैं कि मुझे नहीं पता ये मेरे रूम में कैसे आ गई है। वो कहती है तुम्हें दिख नहीं रहा है कि तुम्हारा हस्बैंड मेरे साथ क्या कर रहा है, शायद तुम इसे खुश नहीं कर पाती हो, इसीलिए ये मेरे पास आया है। तो वहाँ से गुस्सा होकर जीरान चली जाती है और मिस्टर फूजी तो याया को धक्का मारते हैं और अपनी वाइफ को रोकने के लिए जाने लगते हैं। वो कार में जाकर उसे मनाने लगते हैं और कहते हैं मुझे नहीं पता मैं वहाँ पे कैसे पहुँचा हूँ। यहाँ पे हंसते हुए कहती है जीरान मुझे पता है कि उसने तुम्हारे साथ कोई ट्रिक को इस्तेमाल किया है, लेकिन आगे से तुम कहीं भी अब ड्रिंक नहीं करोगे। मिस्टर फूजी तुरंत ही उसे प्रॉमिस कर देते हैं कि आज के बाद कभी भी ड्रिंक नहीं करूँगा। उसके बाद दिखाया जाता है गुमिंग को, उसे अपने असिस्टेंट से पता चलता है कि याया का एक्सीडेंट हो गया है, तो वो भागते हुए हॉस्पिटल आता है, जहाँ पे डॉक्टर से उसे पता चलता है कि वो दोनों ब्लड रिलेटेड नहीं है। ये सुन के उसके होश उड़ जाते हैं। वो यहाँ पे अपने असिस्टेंट को कहता है कि पता लगाओ कि मेरी सिस्टर कौन है। तभी वहाँ पे आ जाती है जिरैन भी। वहाँ पे बाहर लाया जाता है याया को, तो याया कहती है ब्रदर इसी ने मुझे मारने की कोशिश की है, आप इसे छोड़ना मत। लेकिन गुमिंग गुस्से में कहता है कि तुम मेरी सिस्टर हो ही नहीं, तुम तो सिर्फ मुझे पागल बना रही थी। याया के ये सुन के होश उड़ जाते हैं। असिस्टेंट आकर गुमिंग को सच बताता है कि आपकी सिस्टर जीरैन है। ये जान के वो काफ़ी शौक होता है और तुरंत ही उसे अपनी सिस्टर कहने लगता है। लेकिन जीरैन नाराज़ होकर जाती है और कहती है कि नहीं, तुम कभी भी मेरे ब्रदर नहीं हो सकते हो। वो उसके पीछे जाता है और उसे मनाता है, कहता है कि मुझसे गलती हो गई है, मुझे माफ़ कर दो। लेकिन अब रियल रिपोर्ट्स आ चुकी है। वो उसे रिपोर्ट्स दिखाने लगता है और कहता है कि तुम सच में मेरी सिस्टर हो, जो कहोगी वो तुम्हारे लिए करूँगा, बस मुझे छोड़ के मत जाओ। यहाँ पर वो उसे मनाने लगता है। पीछे से आ जाता है फूजी और कहता है तुम मेरी वाइफ के साथ क्या कर रहे हो, चलो हटो यहाँ से। और वो उसे वहाँ से लेकर चला जाता है। उसके बाद घर पे दिखाया जाता है मिस्टर फूजी को, जो कि जीरान के साथ फ्लर्ट करने लगते हैं। वो उसे रूम में ले आते हैं। जीरान कहती है कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट जल्दी ख़त्म होने वाला है, लेकिन मिस्टर फूजी कहते हैं ये कॉन्ट्रैक्ट इस लाइफ में तो कभी ख़त्म नहीं होगा, और फिर से उसके साथ रोमांटिक होने लगते हैं। तभी जीरान के पास कॉल करके याया कहती है कि मॉम मरने वाली है, वो आखिरी बार तुम्हें देखना चाहती है, तो तुम घर आ जाओ। जिसके बाद वो घर पहुंच जाती है मिस्टर फूजी के साथ। जीरान कहती है कि मॉम कहाँ है। याया कहती है रूम में वो तुम्हारा वेट कर रही है। वो अकेले रूम में जाने लगती है, लेकिन तभी वहाँ से चिल्लाने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। असल में उसकी मॉम उस पर अटैक करने लगती है, लेकिन वहाँ पर समय से उसकी फैमिली के लोग पहुँच जाते हैं और इस बीच मिस्टर गुमिंग घायल हो जाते हैं। उसके बाद वो हॉस्पिटल में होते हैं, तो जहाँ पर जीरन उनका ध्यान रख रही होती है। ये देखकर फूजी जेलस फील करता है।
गुमिंग कहता है कि तुम मुझसे जेलस फील क्यों कर रहे हो, ये मेरी सिस्टर है। लेकिन फूजी कह देता है कि मैं इसे किसी के करीब नहीं देखना चाहता हूँ, हो तो तुम भी अपोजिट इसके। ऐसे कहकर वो उससे दूर रहने की सलाह देता है, जिससे कि गुमिंग का मुंह बन जाता है। उसके बाद घर पे देखते हैं जहाँ पे वो दोनों रोमांस कर रहे होते हैं तो फिर से आ जाता है गुमिंग। जीरन कहता है तुम्हारा भाई बार बार क्यों आ जाता है परेशान करने। यहाँ पे वो कहते हैं जाके गेट खोलो पहले। जैसे ही वो गेट खोलता है तो गुमिंग कहता है सिस्टर मैंने तुम्हारे लिए नया विला खरीदा है, देखो मैं उसके पेपर्स लाया हूँ। लेकिन फूजी उसे घर के अंदर नहीं घुसने देता और उससे पेपर्स लेके गेट बंद कर देता है। असिस्टेंट कहता है बॉस अब आप क्या खरीदने वाले हैं अगली चीज़ अपनी बहन के लिए। तो यहाँ पे गुमिंग कहने लगता है अब मैं कुछ खरीदूंगा नहीं बल्कि सरप्राइज़ वेडिंग की प्लानिंग करूँगा। उसके बाद वो जाके अपनी सिस्टर से बात करता है और कहता है कि मैं तुम लोगों को एक ग्रैंड वेडिंग देना चाहता हूँ, लेकिन इस बारे में तुम अपने हस्बैंड को मत बताना। वो यहाँ पे एग्री हो जाती है। यहाँ पे वेडिंग का कार्ड जब मिस्टर फूजी के ऑफिस में जाता है तो वो तो पागल हो जाते हैं ये देखकर कि क्या गुमिंग पागल हो गया है जो मेरी वेडिंग कराने की सोच रहा है। तभी वहाँ पे आ जाती है जीरन और कहती है क्या तुम्हें वेडिंग नहीं करनी है, इसका मतलब ये है कि तुम मुझे लाइक नहीं करते हो। यहाँ पे वो बताती है कि मेरे भाई तुम्हारी वेडिंग मुझसे ही कराने की बात कह रहे हैं। ये सुन के फूजी खुश हो जाता है और फिर उसके साथ फ्लर्ट करने लगता है। उसके बाद वेडिंग होते हुए दिखाई जाती है जहाँ पर गुमिंग अपनी सिस्टर को लेके आता है स्टेज पे तो रोने लगता है। वो कहती है कि तुम रो क्यों रहे हो। वो यहाँ पे कहता है कि अभी अभी तो तुम मुझे मिली थी, लेकिन अब तुम वेडिंग करके मुझसे दूर चली जाओगी। जीरेन उससे कहती है कि मैं तुमसे कभी दूर नहीं होंगी। उसके बाद वो उसे लेकर पहुँच जाता है मिस्टर फूजी के सामने, लेकिन मिस्टर फूजी के हाथ में वो जीरेन का हाथ नहीं देता है। तो मिस्टर फूजी खुद ही जीरेन को अपने करीब खींच लेते हैं और कहते हैं यहाँ पे गुमिंग से कि ये मेरी वाइफ है तो तुम्हें इसे थोड़ा दूर रहना चाहिए। यहाँ पे गुमिंग कहता है कि तुम हमेशा मुझे इसे दूर रहने के लिए क्यों कहते हो, ये मेरी बहन है। तो यहाँ पे फूजी कहता है बट मुझे ऐसा लगता है कि तुम जेलस फील करते हो क्योंकि मेरी वाइफ है और तुम्हारी वाइफ नहीं है। गुमिंग कहता है कि नहीं, मैं इस बात से जेलस फील नहीं करता हूँ क्योंकि जल्दी मैं भी मैरिज करने वाला हूँ। फिर वो दोनों प्यार से यहाँ पे किस करते हैं और इसी के साथ गाइस ये ड्रामा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। प्लीज़ comment करके बताना कि आपको ये ड्रामा कैसा लगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक good bye and take care.